Hello everyone, welcome to genique education. Dear, हम लोग बात कर रहे थे थियरी ऑफ मशीन में, हम लोगों ने चैप्टर पढ़ लिया है मैकेनिज्म, इसके बाद हमने पढ़ा गियर, फिर हमने गियर ट्रेन को स्टडी कर लिया है। तो डियर उसके बाद हमने डिस्कस किया डायनेमिक फोर्स एनालिसिस। बट आज एक और शानदार चैप्टर स्टार्ट होने जा रहा है फ्लाईव्हील, जिसका आपको वेट था काफी दिनों से, उस चैप्टर आज आ ही गया है। आज हम इस पर डिस्कस करेंगे बड़ी डिटेल में और बड़े ही इंटरेस्टिंग पॉइंट्स मिलेंगे और बड़े ही इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिलेंगे आपको। तो उन सारे पॉइंट्स को आप नोट करते रहिएगा, बड़ा ही मजे आने वाला है आज की क्लास में। और अगर आपको सेशन अच्छा लगे तो आप लाइक और शेयर करते रहिएगा। चलिए निकलते हैं एक नए सौर पे, नई उमंग और नए जोश के साथ। हम बात करते हैं फ्लाईव्हील पे कि फ्लाईव्हील में क्या क्या चीजें इंपॉर्टेंट हैं और क्या आपको डिस्कस करना है, सब कुछ मैं बताऊंगा। और साथ ही साथ आप पॉइंट्स को जो है वो नोट करिए, क्योंकि आपके लिए पॉइंट नोट करना इंपॉर्टेंट है। अगर आप नोट नहीं करते पॉइंट ना, तो प्रॉब्लम क्या आती है कि आप उस टाइम पे यहाँ पे वॉचिंग कर रहे हो, बट आफ्टर क्लास आपको प्रॉब्लम ये आएगी कि आप चीज़ों को स्किप कर जाओगे, पूरी चीज़ें माइंड में रहती नहीं है, काफ़ी देर तक माइंड में चीज़ें नहीं स्टोर हो पाएंगी। तो इसलिए नोट्स आप बनाओ, नोट्स अगर आप बनाते रहोगे तो आई थिंक प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो चलिए आइए मिलते हैं इसमें फ्लाईव्हील कि फ्लाईव्हील क्या होता है। देखो फ्लाईव्हील जो है इस पे हम बात करेंगे फ्लाईव्हील की रिक्वायरमेंट क्या आ गई, कि फ्लाईव्हील तो आपने उसे फिलहाल देखा है बहुत सी जगह पे, मैं बताऊंगा कि फ्लाईव्हील की क्या जरूरत है, क्या इसका वर्क है, क्या इसका फंक्शन है, सब कुछ होगी बात। अगर हम बात करें if you talking about IC engine या फिर इंजन की बात करें, तो वहां पे आपने देखा, अगर हम सपोज करते हैं फोर स्ट्रोक इंजन की ही बात करते हैं, किसकी बात करें हम, फोर स्ट्रोक इंजन की बात करें, तो वहां पे आपने देखा होगा कि जब साइकिल चलती है तो वहां पे कितने स्ट्रोक होते हैं, सक्शन होता है, कंप्रेशन होता है, एक्सपेंशन या फिर पावर स्ट्रोक, और फिर लास्ट में क्या होता है, एग्जॉस्ट स्ट्रोक। सारे स्ट्रोक होते हैं वन साइकिल में होते हैं। वन साइकिल में कितना रिवॉल्यूशन हुआ क्रैंक का, टू रिवॉल्यूशन। क्रैंक का जब टू रिवॉल्यूशन होगा तब जाके पूरी वन साइकिल कंप्लीट होती है। ये तो आपको आई थिंक पता ही होगा अगर आपने आईसी इंजन पढ़ रखा है तो। आपने अगर टू स्ट्रोक फोर स्ट्रोक पढ़ रखा हो तो मैं इस टाइम बात कर रहा हूँ फोर स्ट्रोक इंजन की। मैं भी बताऊंगा क्यों मैं इंजन की बात कर रहा हूँ। एक्चुअली वहां पे ये फ्लाईव्हील यूज होता है। मैं एक बार आपको दिखाना चाहता हूँ कि फ्लाईव्हील अगर ना हो तो क्या इफेक्ट पड़ेगा और फ्लाईव्हील लगाने से क्या बेनिफिट होता है। तो मैं फोर स्ट्रोक इंजन की बात कर रहा था, वहां पे suction, compression, expansion and exhaust ये सारे स्ट्रोक होते हैं और वन साइकिल तब जाके कंप्लीट होती है। बट पूरी ओवरऑल साइकिल के टाइम में जो हमें टार्क, जो पावर आउटपुट मिलता है, मीन्स टार्क आउटपुट, वो कांस्टेंट नहीं होता अगर फ्लाईव्हील ना लगा हो तो। अगर फ्लाईव्हील ना लगा हो तो हमारा टार्क सारे पूरी साइकिल में, पूरी होल साइकिल में क्या होता है, कांस्टेंट नहीं होता है, वो वेरी करता रहता है हर टाइम पे। अभी मैं थोड़ी देर बाद टी थीटा डायग्राम बनाऊंगा, turning moment and crank angle diagram बनाऊंगा, तो आपको सारी बातें क्लियर हो जाएंगी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ। अभी आप केवल ओरली सुनते रहो, फिर इसके बाद मैं फ्लाईव्हील की डेफिनेशन बताऊंगा कि फ्लाईव्हील में क्या इंपॉर्टेंट है, फ्लाईव्हील के सारे पॉइंट्स किस किस पॉइंट से क्वेश्चन बनते हैं उसको बताऊंगा। इसके बाद फिर मैं टी थीटा डायग्राम पे आऊंगा, टी थीटा डायग्राम, फिर आगे चलूंगा। ओके, तो वहां पे आप जब देखते हैं कि क्रैंक का रोटेशन होता है, किसका डियर, क्रैंक का रोटेशन होता है। तो क्रैंक रोटेट करेगा तो बात तो आपको समझ में आ रही है, बट रोटेट करेगा पावर आउटपुट सब पिस्टन का क्या क्या चीजें होती है फोर स्ट्रोक में, पिस्टन होगा, कनेक्टिंग रॉड होगी, क्रैंक होगी, है ना। पिस्टन में मोशन होगा कैसा, रिसिप्रोकेटिंग, वो किसकी वजह से होगा, गैस प्रेशर की वजह से हो गया, क्योंकि वहां पे कंप्रेशन वगैरह होगा, वो फिलहाल आईसी का टॉपिक है। तो वहां से पावर का ट्रांसमिशन होगा और क्रैंक पे जाएगी, उसके थ्रू हमारे व्हील्स वगैरह कनेक्टेड होंगे, तो उस पर पावर ट्रांसमिट हो जाएगी। बट ओवरऑल साइकिल के दौरान हमारी जो पावर आउटपुट होगा मीन्स टार्क आउटपुट, वो कांस्टेंट नहीं होगा अगर फ्लाईव्हील ना लगी हो तो। तो अगर कांस्टेंट नहीं है तो मीन्स ये है कि साइकिल पूरी टाइम के दौरान हमें कांस्टेंट स्पीड नहीं मिलेगी, स्पीड हमारी वेरी करती रहेगी। जब पावर स्ट्रोक आएगा मीन्स एग्जॉस्ट के पहले जो एक्सपेंशन स्ट्रोक आएगा तभी हमें कांस्टेंट स्पीड मैक्सिमम मिलेगी। लेकिन वो स्पीड जो मिलती है उसमें पावर आउटपुट मिलता है, वो अगर हम कुछ ऐसा कर लें कि उसको अरेंज कर दें कि वो तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, मीन्स सक्शन, कंप्रेशन और एग्जॉस्ट स्ट्रोक में डिस्ट्रीब्यूट हो जाए, तो हमें कांस्टेंट स्पीड मिलने लगेगी। और वो कैसे होगा, उसी के लिए हम लगाते हैं डियर फ्लाई व्हील। क्या लगाते हैं, फ्लाई व्हील। फ्लाई व्हील का फंक्शन क्या होता है, वो काम क्या करता है कि वो जैसे हमें पावर आउटपुट एक स्ट्रोक में मिल रहा है, पावर स्ट्रोक में मीन्स एक्सपेंशन स्ट्रोक में पावर आउटपुट मिल रहा है, तो हम करते क्या है कि एक डिवाइस लगा लेते हैं जिसका नाम फ्लाईव्हील है, उसके थ्रू पावर को उस स्ट्रोक में, क्योंकि उस स्ट्रोक में इतना पावर आउटपुट हो जाता है, अगर उसको हम डिस्ट्रीब्यूट करें ओवरऑल साइकिल में मीन्स सक्शन, कंप्रेशन और एग्जॉस्ट, तो वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और हमें स्पीड कांस्टेंट मिलेगी, मीन्स स्पीड में कोई फर्क नहीं आएगा, स्पीड वेरी नहीं करेगी। अदरवाइज अगर हम कांस्टेंट ना रखें स्पीड तो क्या होगा, हम एसेलरेट कर रहे हैं अपनी व्हीकल्स को, एसेलरेट कर रहे हैं, तो पता लगे कि स्पीड हमारे अकॉर्डिंग डिजायर्ड जो स्पीड हम चाह रहे हैं वो आ ही नहीं रही है, वो अपने अकॉर्डिंग स्पीड दे रही है। तो इसके लिए ही फ्लाईव्हील लगाया गया कि फ्लाईव्हील अगर लगा रहेगा तो हम जितनी चाह रहे हैं स्पीड उसके अकॉर्डिंग हम चेंज कर सकते हैं, क्योंकि अगर एक ही स्ट्रोक में आ रहा है फोर स्ट्रोक इंजन में, एक ही स्ट्रोक में एनर्जी का आउटपुट हो रहा है, पावर आउटपुट टार्क आउटपुट एक ही में हो रहा है, तो वो इतनी ज्यादा आ रही है कि वो तीनों में कवर कर सकते हैं हम। लेकिन कैसे करेंगे, उसके लिए हमें लगाना होगा डियर फ्लाईव्हील। तो फ्लाईव्हील की बात करते हैं कि फ्लाईव्हील क्या काम करता है, ये एनर्जी स्टोर करता है। कब, जब स्टोर, जब सप्लाई ज्यादा होती है तब एनर्जी को स्टोर करता है, और जब रिक्वायरमेंट होती है एनर्जी का तो उसको सप्लाई कर देता है। जैसे कि पावर स्ट्रोक में बहुत ज्यादा डेवलप हो गया एनर्जी, हमें उतनी रिक्वायरमेंट थी नहीं, तो फ्लाईव्हील क्या करता है, फ्लाईव्हील उसको एब्जॉर्ब करता है एनर्जी, और जब जरूरत होगी तो उसको सप्लाई कर देगा। ये कैसी बॉडी होती, ये एक रोटेशनल बॉडी है, ये रोटेट करती होगी रहती है। अभी आपको दिखाऊंगा कैसे होती है, फिलहाल आप चाहो तो देख लो।
ये आपको मिल जाएगा, दिस इज flywheel. ये ये क्या है, ये है हमारा flywheel, this is flywheel, this is flywheel, और यहाँ पे दिस इज flywheel. ये आपके जो लगे हैं ये कैसे होते हैं, व्हील आपने देखा है, आपने अगर जनरेटर देखा होगा तो आपने देखा होगा वहां पे एक व्हील होता है बड़ा सा होता है ना वहां पे, तो वैसा स्ट्रक्चर इसका भी होता है, वो चीज flywheel ही है। वो कर, आप जनरेटर में क्या करते हैं, जो आपको अगर हैंडल चलाना होता है, आज के टाइम स्विच वाले की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑटोमेटिक वाले की, जब आप पहले हैंडल चलाया करते थे तो वहां पे क्या हुआ करता था, वो जो एक व्हील टाइप का लगा होता था ना, वो flywheel ही था कि आप रोटेट किए रोटेट किए, क्योंकि हो सकता है थोड़ी देर बाद कि वो आप ना कर पाओ तो वो उतना रोटेट कर ले जाएगा उसको, वो एनर्जी को एब्जॉर्ब करता है उस टाइम पे और तुरंत उसको रोटेट कराता है। मीन्स कहने का ये मतलब है अगर सप्लाई ज्यादा होगी तो वो एनर्जी को उस टाइम पे स्टोर करेगा, और बट सब अगर रिक्वायरमेंट बढ़ गई और सप्लाई उतनी नहीं आ पा रही तो वो क्या करेगा, रिलीज भी करेगा एनर्जी। तो ये एक स्टोरिंग डिवाइस है, रिजर्वायर है, रिजर्वायर ऑफ एनर्जी। एनर्जी को क्या है, ये स्टोर करता है और रिलीज भी करता है। अगर हम बात करते हैं इसके डेफिनेशन की तो हम बोल सकते हैं कि ये क्या है, it is an rotating body. ये क्या है dear, it is an rotating body. लिखते हैं साथ साथ, फर्स्ट पॉइंट आप लिखोगे rotating body, rotating body, rotating body dear, okay. इसके बाद हम पॉइंट लिखेंगे ये काम क्या है इसका, इसका मेन फंक्शन क्या है, ये करता क्या है, control the variation in speed. ये स्पीड में जो वेरिएशन होता है ना उसको कंट्रोल करता है, ताकि ऑलवेज पूरी साइकिल के टाइम पे हमारी जो स्पीड रहे वो वेरी ना करे, कांस्टेंट स्पीड हमारी जितनी डिजायर्ड वो मिलता रहे। Control the variation in speed, control, control the variation, control the variation in speed, in speed during each cycle, during, during each cycle, during each cycle of engine, during each cycle, during each cycle of engine. Engine की ओवरऑल जितनी भी साइकिल होंगी, फर्स्ट साइकिल आई तब पर भी स्पीड जो वेरी होगा उसको कंट्रोल करेगा, सेकंड साइकिल आई, जितनी भी साइकिल होंगी सब में ये स्पीड को क्या करेगा डियर, ये वेरिएशन को कंट्रोल करता है। Okay, during each cycle of engine when supply of energy, बात अगर करें when supply of energy, when supply of energy is more, is more than requirement, is more than requirement, requirement से ज्यादा है, is more than requirement, then फ्लाईव्हील क्या करेगा, एनर्जी को एब्जॉर्ब करेगा डियर, क्या करेगा, store, then it store, then it store the energy, the energy, energy को स्टोर करेगा, then it, then it store energy, okay, ऐसा लगा दो, then it stores energy and when requirement, when requirement, when requirement, और जब रिक्वायरमेंट होगा, when requirement, then it release, then it release, then it release the energy, energy, okay, the energy, okay, to the system. किसको करेगा, to the system, to the system means अगर फोर स्ट्रोक इंजन की बात हो तो वहां पे पावर स्ट्रोक में तो आ गया हमें, तो उस टाइम पे एनर्जी लेकिन इतनी ज्यादा आती है वो तीनों में डिस्ट्रीब्यूट हम कर सकते हैं, सक्शन, कंप्रेशन एंड एग्जॉस्ट में। तो पावर स्ट्रोक में हमने एब्जॉर्ब कर लिया, बट और सारे स्ट्रोक में हम क्या करेंगे डियर, वहां पे हम रिलीज कर देंगे एनर्जी को। तो वो कौन करेगा, वो फ्लाईव्हील ही। फ्लाईव्हील डिवाइस का या वर्क ही यही होता है कि वो रोटेटिंग बॉडी होती है, रोटेट करती रहती है, अपनी स्पीड को ही चेंज करती रहती है, बट सिस्टम की स्पीड को वेरी नहीं कराएगी, इसकी स्पीड को कंट्रोल कर लेगी, अपनी स्पीड को वेरी कराएगी डियर। तो बात आपको समझ में आई कैसे क्या करेगी work, control the variation in speed during each cycle of engine when supply of energy is more than requirement. तो क्या करेगी डियर, इट स्टोर, बट जब रिक्वायरमेंट होगी, but when requirement then it release the energy. तो आपको आई थिंक बात समझ में आ गई होगी इसकी एक्चुअल पोजीशन कहाँ पे होती है, फ्लाईव्हील कहाँ पे लगाया जाए कि हमें ज्यादा बेनिफिट हो, कहाँ पे इसकी करंट पोजीशन होती है, एक्चुअल पोजीशन, सूटेबल पोजीशन की बात करें अगर हम डियर, किसकी सूटेबल पोजीशन की बात करते हैं, सूटेबल पोजीशन, सूटेबल पोजीशन क्या होती है, सूटेबल पोजीशन डियर अगर हम बात करें सूटेबल पोजीशन तो क्या है, अटैच टू क्रैंक शाफ्ट, जो क्रैंक शाफ्ट होती है वहां पे लगाना। देखो जैसे इस वाले केस में भी क्रैंक शाफ्ट यहाँ पे आपको दिख रहा होगा भाई फोर स्ट्रोक इंजन है, ये टू स्ट्रोक इंजन है, और ये वन टू थ्री फोर सिक्स कितने सिलेंडर है इसमें, कई सिलेंडर हैं, आपको दिख गया ना, मीन्स वन टू थ्री पिस्टन कितने हैं, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, सिक्स दिख रहा है ना। तो यहाँ पे भी किसमें ये क्रैंक है, फ्लाईव्हील ये लगी हुई है, तो सब में लगा हुआ ना क्रैंक शाफ्ट के साथ, वहीं पे इसकी बेस्ट पोजीशन यही होती है, suitable position attach to, attach, attach to crankshaft, crankshaft dear कहाँ होना चाहिए अटैच, ये क्रैंक शाफ्ट के साथ अटैच होती है। क्यों ऐसा, क्यों ऐसा होता है कि ये क्रैंक शाफ्ट के साथ ही अटैच होती है, क्योंकि जो रोटेटिंग बॉडी का होता है मोमेंट ऑफ इनर्शिया वो ज्यादा होता है, because, because rotating body, because rotating body, because rotating body, have has quite, या फिर ऐसे लिखते हैं हैज क्वाइट लार्ज लिखो कोई नहीं, quite large moment of inertia, quite large moment of inertia. उसका थोड़ा सा मोमेंट ऑफ इनर्शिया जो होता है डियर और की अपेक्षा में ज्यादा होता है, इसीलिए इसको हम रोटेटिंग बॉडी के साथ ही डियर क्या करते हैं, हम वहां पे इसको अटैच करते हैं, quite large moment of inertia. तो मोमेंट ऑफ इनर्शिया वहां पे डियर हमारा ज्यादा होता है, इसलिए इसको हम वहां पे शिफ्ट कर देते हैं। तो आई थिंक आपको ये पॉइंट समझ में आ ही गए होंगे। अब हम चलते हैं डियर आगे। और अच्छा ये बताओ इससे फायदा क्या होता है कि यहाँ पे लग गया तो ये किस तरह की काम करता है, act as a reservoir, act as a, act as a reservoir, a reservoir, ये रिजर्वायर के तरीके वर्क करता है डियर। कैसे? रिजर्वायर के तरीके। और कुछ पॉइंट्स, इसका काम क्या है, store and supply, store energy का, store and supply, supply the energy, energy को क्या कहते हैं डियर, स्टोर करती है और सप्लाई करती है। तो आपको फ्लाईव्हील के बारे में बड़ी अच्छी तरीके से समझ में आ गया है कि फ्लाईव्हील क्या होता है। आपने फ्लाईव्हील को आई थिंक देख भी लिया है। ये फ्लाईव्हील है, किसके साथ अटैच है, क्रैंकशाफ्ट। यहाँ पे भी क्रैंकशाफ्ट के साथ अटैच है डियर। आपको आई थिंक बात समझ में आ रही है। ये टू स्ट्रोक इंजन है, यहाँ पे भी क्रैंकशाफ्ट, ये पार्ट, ये पार्ट की बात रही, ये क्या है, दिस इज फ्लाईव्हील डियर। अब मैं बात करूंगा कि फ्लाईव्हील भी टाइप्स के आते हैं, कई टाइप्स के आते हैं, टू टाइप्स की हम बात करेंगे। एक होती है रिंग टाइम, रिंग टाइप या फिर रिम टाइप, और सेकंड होती है हमारी डिस्क टाइप। दोनों की बात होगी, बट अच्छा मोस्टली जो यूज होता है वो ज़्यादातर हम यूज आज के टाइम में हम डिस्क टाइप ही यूज करते हैं, क्योंकि उसका बेनिफिट है। अभी बात करूंगा क्या बेनिफिट है डिस्क टाइप और रिम टाइप। तो आपने देखा डियर ये क्या था फ्लाईव्हील, तो ये क्या था हमारा फ्लाईव्हील, ये भी फ्लाईव्हील कैसे अटैच था, सारे अरेंजमेंट आपने देख ही लिया है। अब आप ये बताओ कि कितने टाइप्स के आपको देखना है, टू टाइप्स। फर्स्ट, फर्स्ट जो देखना है डियर आपको वो है rim type flywheel, flywheel first आपका जो है रिम टाइप और रिंग टाइप, कुछ भी बोलो। सेकंड जो है वो है डिस्क टाइप। तो फ्लाईव्हील, रिंग टाइप और डिस्क टाइप, अभी दिखाऊंगा डिस्क टाइप कैसा होता है और रिम टाइप कैसा होता है डियर। तो आपको अगर मैं ये पूछूं कि मोमेंट ऑफ इनर्शिया, अच्छा आप ये बताओ अगर यहाँ पे हुआ है कुछ, ये बॉडी है, रोटेटिंग बॉडी है, तो काइनेटिक एनर्जी किस फॉर्म में आएगी, रोटेशनल फॉर्म में आएगी, ये तो बात आपको पता ही होगी ना। वैसे काइनेटिक एनर्जी कितनी होती है, हाफ एम वी स्क्वायर होती है ना kinetic energy, half M V square. But in cases में कितना आएगी काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी फ्लाईव्हील के लिए कितना होगी भाई? ये रोटेशनल मोशन यहाँ पे हो रहा है ना, मीन्स रोटेशनल मोशन हो रहा है, तो रोटेशनल मोशन के लिए सब कुछ कॉन्सेप्ट अलग होता है भाई। लीनियर मोशन तो हो नहीं रहा कि हम हाफ एम बी लग, हाफ एम बी स्क्वायर लगा दें, यहाँ पे तो हाफ रहेगा, बट एम की जगह मोमेंट ऑफ इनर्शिया आ जाएगा। और कौन सा moment of inertia? Mass moment of inertia. और वी के जगह ओमेगा आएगा, एंगुलर वेलोसिटी, ओमेगा स्क्वायर। तो काइनेटिक एनर्जी डियर कितना आएगी? इतनी आएगी हमारी काइनेटिक एनर्जी, हमारी इतनी आती है। ओके, ये क्या है हमारा, आई क्या है? Mass moment of inertia, mass moment of inertia, mass moment of inertia. Dear ये तो पता ही है आपको, angular velocity, angular velocity, angular velocity है हमारा। आप ये बताओ कि मास मोमेंट ऑफ इनर्शिया हर एक बॉडी के लिए अलग-अलग होता है, वो तो design पे डिपेंड करता है। तो अगर हम बात करें रिंग टाइप के लिए और डिस्क टाइप के लिए, तो रिंग टाइप के लिए क्या आएगा? Mass moment of inertia I equal to वो जो आएगा वहां पे एम आर स्क्वायर आएगा। बट डिस्क टाइप के लिए आई कितना आएगा? M R square by two. ये दो पॉइंट्स आपके आएंगे, इनको आप नोट कर लीजिएगा कि कितने कितने आएंगे। तो I think आपको बात समझ में आ ही गई होगी। अच्छा ये बताओ, डिस्क टाइप वाला जो होगा कुछ शेप, अगर ये बनाऊं मैं तो पूरा पूरा ये मीन्स डिस्क है। अरे प्लेट वगैरह देखी है, या फिर डिस्क मतलब ये है कि उसमें बीच में कोई सरकमफ्रेंस पूरा उसका ये नहीं कि पूरा पूरा सरफेस फिल होगा। और रिंग तो आप जानते हो ना, अरे एंगेजमेंट रिंग देखी है, बस वैसे ही ये रिंग है, उस पर अगर थोड़ी सी थिकनेस होगी केवल वो सरकमफ्रेंस पे ही होगी, ये बट पूरा का पूरा सरफेस होगा। ओके, तो आपको I think बात समझ में आ गई होगी कि क्या होता है फ्लाईव्हील। एनर्जी किस फॉर्म में आती है, काइनेटिक एनर्जी लेंगे बट रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी होगी, rotational, rotational kinetic energy, rotational kinetic energy, rotational kinetic energy. तो डियर आपको I think ये बात समझ में आई गई होगी। अब हम चलते हैं डियर आगे और बात करेंगे हम टी थीटा डायग्राम की। किसकी बात करेंगे डियर? टी थीटा डायग्राम किसके लिए होगी? Turning moment diagram, turning moment and crank angle diagram for single, single cylinder double acting steam engine. चलिए डिस्कस करते हैं। टॉपिक आप लिखिएगा, turning moment diagram, turning moment diagram, turning moment diagram for single cylinder, for single cylinder double acting, single cylinder double acting, Double acting single cylinder double acting steam engine, steam engine या फिर इधर ही लिखते हैं steam engine, steam engine. Okay dear, steam engine. तो इसको हम एक डायग्राम बनाएंगे, मीन्स करना क्या, हमें डायग्राम बनाना है। इसके बाद सारे पॉइंट्स डियर हम डिस्कस करेंगे। आप हमारे साथ डायग्राम को बनाते रहिएगा तो आपको सारे पॉइंट्स क्लियर होते रहेंगे। हमें क्या करना है डियर, टर्निंग मोमेंट डायग्राम बनाना है। किसके लिए? डबल सिंगल सिलेंडर होगा, सिंगल सिलेंडर पर डबल एक्टिंग होगा और कौन सा स्टीम इंजन। उसके लिए देखते हैं डायग्राम क्या आएगा। आपको पहले एक एक्सिस में टू डी में बनाना है, तो एक एक्सिस पे हमें क्या लेना है डियर, हमें लेना है टर्निंग मोमेंट, टर्निंग मोमेंट लेना है। और सेकंड एक्सिस पे क्या लेना है हमें, सेकंड एक्सिस पे जो हमें लेना है वो रहेगा हमारा थीटा। तो सेकंड एक्सिस पे डियर हमारा जो होगा वो होगा थीटा। तो आपको कोई प्रॉब्लम आई थिंक नहीं होनी चाहिए। हम इसका एक पहले डायग्राम बना लेते हैं, फिर हम बात करेंगे डियर। यहाँ पे होगा टी मीन्स टर्निंग मोमेंट, लिख लो टर्निंग मोमेंट, टर्निंग मोमेंट। इधर होगा हमारा थीटा, क्या होगा डियर, थीटा, क्रैंक एंगल होता है theta, crank angle, crank angle. Okay dear, this is crank angle होगा। ये हमारा थीटा है और ये, ये सॉरी ये टर्निंग मोमेंट है और वो हमारा थीटा है। थीटा क्या है, क्रैंक एंगल। ओके, तो आइए हम बात करते हैं आगे। ये बातें आपको आई थिंक अच्छी लग रही होंगी। तो फिगर हम बनाएंगे कि क्या आएगा इसका डायग्राम, कि टर्निंग मोमेंट का क्या इफेक्ट पड़ता है जब क्रैंक में रोटेशन होता रहता है, सक्शन, कंप्रेशन और पावर स्ट्रोक और एग्जॉस्ट टाइम में, तो क्या इफेक्ट पड़ता है, कैसा कुछ डायग्राम आता है उसको हम बनाते हैं, फिर आपको पॉइंट्स समझ में आई थिंक आएगा। कुछ डायग्राम आपका जाएगा कुछ ऐसा, फिर ऐसा, फिर ऐसा, ऐसा आएगा, तो उसको हम बनाएंगे और इसके बाद आप सारे पॉइंट्स साथ साथ नोट करते रहिएगा, तो आपको सारे पॉइंट्स आई थिंक क्लियर हो ही जाएंगे। तो आइए हम बनाते हैं डियर, हम लेके चलेंगे, इधर का डायग्राम ऐसे बनेगा। ओके, तो आप साथ साथ पॉइंट को ड्रा करते रहिएगा, फिर आपके लिए काफ़ी इजी हो जाएगा। ये आपका ऐसा आएगा टर्निंग मोमेंट आपका डियर ऐसा आएगा, कुछ टर्निंग मोमेंट आपका इस तरीके का आएगा। तो आपने देखा एक हाईएस्ट पॉइंट यहाँ पे मिला और एक हाईएस्ट पॉइंट यहाँ पे मिला और यहाँ पे एक डाउन पॉइंट मिला, मिल ही गया होगा आपको। तो ये हमारा इस वाई एक्सिस पे क्या है, ये हमारा टर्निंग मोमेंट है, एंड एक्स एक्सिस पे वो है वो क्या है, हमारा क्रैंक एंगल है। इसके बिटवीन में हमने एक प्लॉट डायग्राम कर लिया है। ये क्या सा डायग्राम है, ये हमें शो करता है टी और थीटा के बीच में रिलेशन, टी और थीटा के बीच में रिलेशन शो करता है कि अगर एंगल चेंज होगा, भाई थीटा है तो एंगल फॉर्म में होगा ना, मीन्स क्रैंक जो रोटेट करता है वो क्या होता है भाई, ये टू स्ट्रोक इंजन करके वर्क करेगा ना, वैसे ही होगा। तो वहां पे कितना क्रैंक का एंगल होता है, टू पाई होगा। भाई फर्स्ट टाइम अगर जीरो से चला है, ये इतना ही तो होगा ऐसे एंगल, ये है अगर थीटा यहाँ पे है, अगर यहाँ से स्टार्ट हुआ थीटा, थीटा यहाँ से एक साथ स्टार्ट हुआ थीटा, तो रोटेट करेगा, करते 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 जाएगा, टोटल कितना कवर करेगा, टू पाई कवर करेगा कि नहीं। ओवरऑल जो इसका होगा एंगल वो कितना होगा, टू पाई होगा, मीन्स थ्री सिक्सटी होगा, यही तो होगा ना। तो यहाँ तक टोटल कितना होगा वन साइकिल में, टू पाई। वन साइकिल इसको लिख लो आप, one cycle, one cycle, okay dear, one cycle, ये वन साइकिल आपका कवर होगा कितना, टू पाई। और यहाँ का एंगल कितना आ जाएगा, ये हमारा पाई आ जाएगा, और ये तो आपको जीरो है पता ही है, जीरो डिग्री हो गया, वो पाई हो गया, और ये हमारा टू पाई हो गया। तो इतना टोटल टर्निंग टार्क आउटपुट हमारा आएगा, ओके। और अब हम बात करते हैं डियर, अगर ये तो है तब जब इंजन का पावर आउटपुट आता है, बट हमें रिक्वायर क्या होती है, देखो हर टाइम पे चेंज हो रहा है टर्निंग मोमेंट जो है हमारा एवरी पॉइंट पे क्रैंक जैसे जैसे रोटेट कर रहा है वैसे वैसे देखो यहाँ पे था कुछ एंगल था, चेंज हुआ टर्निंग मोमेंट, नेक्स्ट फिर चेंज हुआ, हर टाइम पे चेंज हो रहा है, हर टाइम पे चेंज हो रहा है। बट हमें डिजायर्ड क्या है, हमें जो डिजायर्ड वो है कि हमें कांस्टेंट टर्निंग मोमेंट मिलना चाहिए, ये नहीं कि हर पॉइंट पर डिफर हो। डिफरेंट अगर होगा तो भाई अगर हम कोई व्हीकल एसेलरेट कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं एसेलरेट, तो हमारे अकॉर्डिंग वो व्हीकल चलेगी नहीं। हम तो स्पीड चाहते हैं कि ट्वेंटी डिग्री, ट्वेंटी मीटर पर सेकंड की स्पीड मिल जाए, या फिर फिफ्टी की हम चाहते हैं, बट अगर ये कांस्टेंट नहीं होगा टार्क आउटपुट तो प्रॉब्लम आएगी ना। तो इसी के लिए हमें कांस्टेंट चाहने के लिए हम फ्लाईव्हील लगाएंगे। अभी तो आपको मैं दिखा रहा हूँ कि कितना आएगा, अगर इंजन है तो कितना आउटपुट आएगा ये दिखा दिया, बट हमारी जो चाहत है वो कुछ ऐसी है, मैं उसको बनाऊंगा फिर आपको सारे पॉइंट्स समझ में आई थिंक आ ही जाएंगे। पहले हम उसको बनाते हैं एक डायग्राम, फिर आपको सारे पॉइंट्स आई थिंक क्लियर हो जाएंगे कि हमारी क्या चाहत है। ये है आपका टी थीटा डायग्राम फिर से, बट इस बार कांस्टेंट होगा, टी थीटा है, इस बार जो हमारा टी आएगा मीन्स टार्क आउटपुट आएगा वो कांस्टेंट आएगा डियर, ये आएगा, ऐसा कुछ आएगा, कुछ ऐसा हमारा टार्क आउटपुट आएगा। ये इतना टार्क आउटपुट आ गया हमारा, इसे हम बोलते हैं मीन टार्क, टी मीन। इतना टार्क आउटपुट हमारा आना चाहिए। देखो ये कांस्टेंट लाइन मिली है, टार्क आउटपुट हमारा कैसा है, कांस्टेंट है, बट इस केस में क्या है, टार्क आउटपुट आया बट वेरी कर रहा है, मीन्स टार्क आउटपुट कितना मिला है, इतना टार्क आउटपुट मिल गया है हमें।
इतना पूरा मिला है, है कि नहीं? टार्क आउटपुट आपको ये मिला, इधर मिल गया, इतना टार्क आउटपुट मिला हुआ है, बट कांस्टेंट नहीं है। हमें तो चाहा था कि हमारी कांस्टेंट हमें ऐसे मिले जैसे यहाँ पे है। तो हम करते क्या हैं, इस वाले को यहाँ पे एक बार प्लॉट करते हैं, इस जो मैंने ड्रॉ किया है टी मीन, यहाँ पे प्लॉट करते हैं, देखते हैं तब क्या होता है। इसके बाद फिर आपको पॉइंट्स क्लियर होंगे आई थिंक। जो ये टी मीन है उठा के हम यहीं पे पुट अप कर देंगे। और देखो ये एंगल टू पाई है, एक काम करते हैं इसको टू पाई तक ही करते हैं कवर, जिससे आपको समझने में प्रॉब्लम कम हो। ओके, इसको हम टू पाई तक कवर कर लेते हैं। तो ये पॉइंट्स, इस पॉइंट्स को यार हम कवर करते हैं। इसके बाद एक बार इस फिगर को फिर से बनाते हैं, फिर आपको पॉइंट्स क्लियर हो जाएंगे। इधर हो गया इसका, और यहाँ पे हम टू पाई तक लेना तो और लॉन्ग कर दें। ओके डियर, तो इसके बाद अब हमें ड्रॉ करना है, क्या करना है, टर्निंग मोमेंट का कांस्टेंट, कांस्टेंट लेना है डियर, हमें हमें कांस्टेंट लेना है। तो हम इतना हो गया, सपोज दैट इतना जाएगा कुछ, यहाँ तक आएगा टू पाई बाई टू पाई यहाँ पे है ना, तो हम वहाँ तक लेंगे। इसके बाद हम इसको लगा देंगे इसमें टू पाई इतना कर दिया हमने, ये टू पाई आप ड्रॉ कर दो, ये वन साइकिल में आया है, जितना आपको यहाँ पर इतना यहाँ पे, बट यहाँ पे जो आएगा वो कांस्टेंट होगा, टी मीन होगा डियर, कितना होगा, टी मीन, टी मीन आ गया हमारा। टार्क आउटपुट हमें मिला है, ये हमारी डिजायर्ड है, ये आउटपुट मिला नहीं है अभी कहीं हमें, ये डिजायर्ड थी हमारी। इसको हम यहाँ पे डायग्राम प्लॉट करते हैं, फिर हम बात करेंगे। इतना है, सपोज करते हैं इतना कहीं आएगा, टी थीटा ड्रॉ कर लो, यहाँ पे कहीं आया टी, इतना लेते हैं हम, लाइन लेते हैं। ओके डियर, हम लाइन लेते हैं, फिर आपको क्लियर होगा। ये हमारा यहाँ तक जाएगा टू पाई तक, टू पाई तक यहाँ गया। ओके डियर, ये यहाँ तक इसको हम ड्रॉ कर लेते हैं टू पाई, और यहाँ पे पाई पे है ये इतना, और ये जीरो। ओके डियर, तो आप, आप आइए देखिए, ये हमारा टी मीन था, टी मीन इसको हम राइट कर लेते हैं, टी मीन है ये, या फिर इसको लोड टार्क बोल सकते हैं, और load torque, load torque, this is our load torque, ये हमारा लोड टार्क भी है, और ये टी मीन आपको मिल गया है। बट जो टी मीन के ऊपर का पोर्शन है, देखो यहाँ पे आउटपुट मिला है, यहाँ पे आउटपुट मिला है, बट यहाँ पे देखो ये पोर्शन, देखो ये तो फिल है, ये फिल है, बट ये पोर्शन ब्लैंक है, ये पोर्शन ब्लैंक है, और ये पोर्शन ब्लैंक है। हमें देखो यहाँ तो पूरा का पूरा कवर हो गया, फिल हो चुका है, बट ये पोर्शन ब्लैंक है तो वो कहाँ से आएगा? वो ये वाला पोर्शन यहाँ फिल हो जाएगा, ये वाला पोर्शन हाफ इधर हाफ इधर, तो मीन्स ये पोर्शन यहाँ पे होगा। मीन्स ये निगेटिव है ना, ये निगेटिव है कि नहीं, ये निगेटिव है, ये हमारा निगेटिव है डियर, तो ये कहाँ से कवर करेगा, ये पॉजिटिव वाले पोर्शन से, इस पॉजिटिव वाले पोर्शन से ये कवर कर लेगा। This is positive portion, means यहाँ पॉजिटिव एनर्जी है और यहाँ पे भी पॉजिटिव एनर्जी है। तो जो ये ब्लैंक पोजीशन है हमारी, ब्लैंक है, यहाँ पे निगेटिव पोजीशन है, ये, ये निगेटिव है, तो यहाँ पे एनर्जी कहाँ से मिलेगी, इस वाले पोर्शन से मिल जाएगी डियर, इस वाले पोर्शन से हमें एनर्जी यहाँ पे मिल ही जाएगी। ये भी अब हमारा फिल हो गया। कैसे फिल हुआ आपको कुछ समझ में आ रहा है क्या, कैसे फिल हुआ वो? भाई ये पॉजिटिव एनर्जी थी, जब फ्लाईव्हील, देखो इस केस में फ्लाईव्हील अब लग गया है, जब फ्लाईव्हील यहाँ पे लग गया तो फिर वो क्या किया कि जो पॉजिटिव एनर्जी थी उसको स्टोर कर लिया वो। थोड़ी देर के लिए आप इसको भूल जाओ, ओके। इसके बाद इस पोजीशन पे आओ जहाँ पे क्रैंक जब पहुंचा 90 डिग्री पे या फिर थोड़ा सा उसके पहले, तो वहां पे वो क्या किया कि एनर्जी पॉजिटिव है, मीन सप्लाई ऑफ एनर्जी ज्यादा है उस टाइम पे, तो वो एनर्जी को क्या किया, एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब किया, एब्जॉर्ब करता रहा। तो यहाँ पे स्पीड जो है फ्लाईव्हील की, अभी आप मैं लिखता हूँ एन, बट एन मिनिमम लिखूंगा और इसका नाम वन रख दूंगा, एन मिनिमम और वन रखता हूँ। फिर आप बताना थोड़ी देर के बाद, अभी सारे पॉइंट्स आपको क्लियर हो जाएंगे। एन मिनिमम और ये है वन पॉइंट, ओके डियर। तो एनर्जी यहाँ एब्जॉर्ब होती रही फ्लाईव्हील में। तो जब इस पॉइंट पे आया, दिस पॉइंट की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जो फ्लाईव्हील की स्पीड थी वो हो गई मैक्सिमम, वो मैक्सिमम हो गई और वो भी वन ही रही। भाई एक बार मिनिमम थी फ्लाईव्हील की स्पीड, बट जब वो एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लिया तो उसकी स्पीड में चेंज तो आएगा ना, स्पीड में चेंज आएगा तो एनर्जी उसने एब्जॉर्ब किया। बट अब इस पॉइंट को ये खाली था, इसको फिल करना था, मीन्स एनर्जी को रिलीज करना था। जब एनर्जी को रिलीज करेगी तो स्पीड उसकी धीरे धीरे डाउन होगी ना, स्पीड उसकी धीरे धीरे डाउन होगी, तो डाउन होती डाउन डाउन होती गई और इस पॉइंट पे जब आई, जब इस पॉइंट पे आई तो क्या हुआ, वहां पे फिर से स्पीड उसकी मिनिमम हो गई, स्पीड फिर से हमारी उसकी मिनिमम हो गई फ्लाईव्हील की, हो जाएगा। फिर ये पॉजिटिव पोजीशन मिल गया, पॉजिटिव में फिर से एनर्जी उसको एब्जॉर्ब होने लगी, एब्जॉर्ब होने लगी और एनर्जी एब्जॉर्ब होते होते जब इस पॉइंट में पहुंचा तो फिर से फ्लाईव्हील जो है स्पीड मैक्सिमम आ गई हमारी एन मैक्स टू। तो इस दो पॉइंट पे स्पीड क्या हुई मैक्सिमम और दो पॉइंट पे स्पीड मिनिमम हुई। बट ये सारी चीजें जो घटना घटित हुई वो किसमें हुई, फ्लाईव्हील में हुई। बट ओवरऑल व्हीकल के सिस्टम था व्हील्स पे, उस पे कोई इफेक्ट नहीं आया। उस फ्लाईव्हील ने किया क्या कि एनर्जी को कहीं से लिया और कहीं पे दे दिया, थोड़े टाइम के लिए वो एनर्जी को एब्जॉर्ब किया, बट जैसे जरूरत पड़ी वैसे उसको रिलीज कर दिया। तो आपने देखा कि क्या क्या इस पूरे डायग्राम में हुआ, सारी चीजें आई थिंक आपको समझ में आ ही गई होंगी। आइए हम बात करते हैं कि इसमें क्या पॉइंट्स और इंपॉर्टेंट हैं। और आपको एक बात पता ना हो तो मैं बता दूं कि टी और थीटा का अगर एरिया लेंगे हम, टी और थीटा का एरिया लेंगे तो वो फाइंड आउट होता है हमारा वर्क डन। तो यहाँ से इस पॉइंट को आप नोट कर लो, कि work done, work done per cycle, work done per cycle कितना आएगा, area of, area of T theta diagram, T theta diagram, T theta का डायग्राम का हम एरिया ले लेंगे तो हमारा वर्क डन फाइंड आउट हो जाएगा। तो अगर हम वन से टू अगर लेते हैं, टी इधर लेते हैं, डी थीटा अगर हमने लिया है तो यहाँ पे वर्क डन हमारा आएगा कुछ। ओके डियर, साइकिल लिख लो, वर्क डन साइकिल, और ये कितना आ जाएगा हमारा, ये करेंगे तो अगर हम यहाँ से टी मीन निकालें, अब टी मीन, टी मीन जो आएगा work done of cycle, work done of cycle upon theta आ जाएगा। और थीटा क्या है हमारा, थीटा हमारा क्रैंक एंगल है, work done of cycle, work done of cycle upon crank angle, crank angle. तो क्रैंक एंगल भी मिल गया और आपको टी मीन मिल गया, मीन्स मीन टार्क या फिर लोड टार्क आपको फाइंड आउट हो गया। ये इंपॉर्टेंट है, इसको आप अंडर रेक्टेंगल कर लो और क्रैंक एंगल के अकॉर्डिंग इसको चेंज करते रहना। अगर यहाँ पे इस केस में क्रैंक एंगल कितना होगा, टू पाई, तो W upon two pi, W क्या for cycle, W for cycle, और यहाँ पे टू पाई एंगल होगा और टी मीन आपको पता ही है, इसको ऐसे लिख दो, टी मीन आ गया। बट जब फोर स्ट्रोक इंजन होगा तो वहां पे टी मीन कितना आ जाएगा, वहां पे जो आएगा ये डब्ल्यू साइकिल तो होगा ही होगा, बट जो टू पाई की जगह पे क्या होगा, वहां पे एंगल जो क्रैंक का होगा कितना होगा, फोर पाई होगा। भाई वहां पे क्रैंक कितना रिवॉल्यूशन होता है, वहां पे टू रिवॉल्यूशन होता है। जब फर्स्ट टाइम में आता है तो टू पाई कवर हो गया। भाई एक बार क्रैंक का रिवॉल्यूशन हुआ तो सक्शन और कंप्रेशन टू स्ट्रोक कंप्लीट होते हैं हमारे वहां पे, उसमें में कितने कवर हो जाती है एंगल, टू पाई, थ्री सिक्सटी कवर हो जाता है। बट उसके आगे जब चलते हैं फिर से टू पाई कवर होता है। भाई अगर एक्सपेंशन हुआ तो वहां पे भी पाई, फिर नेक्स्ट वाले एग्जॉस्ट में पाई, टोटल कितने हो गए फोर पाई। तो उस केस में फोर पाई हम लेंगे। जब फोर स्ट्रोक पे भी बनाऊंगा प्लॉट तो वहां पे दिखाऊंगा आपको। तो आपको ये पॉइंट्स मिल गए हैं आई थिंक। तो आपने देखा कि कितना आ गया हमारा टी मीन कितना आ गया, ये आपको मिल ही गया है इस केस में टू पाई वाले में और फोर पाई वाले में, दोनों आपने फाइंड आउट आई थिंक कर ही लिया होगा। तो हम बात करेंगे अब कि अगर स्पीड थोड़ा सा देख लेते हैं, इसके बाद फिर हम आगे बढ़ेंगे। स्पीड की हम बात करते हैं कि स्पीड कितनी आएगी। अच्छा आप ये बताओ कि दो पॉइंट पे स्पीड मैक्सिमम है और दो पॉइंट पे स्पीड मिनिमम है, तो थोड़ा सा डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं और फिर हम आगे बढ़ेंगे। अगर हम बात करें कि फ्लाईव्हील की मैक्सिमम स्पीड और मिनिमम स्पीड की, एन मैक्स एन मैक्स और एन मिन, एन मैक्स और एन मिन, तो कितना आएगा एन मैक्स, वो जो आएगा हमारा मैक्सिमम ऑफ, मैक्सिमम ऑफ किसका लेंगे मैक्सिमम, एन मैक्स वन, लिखो N max one comma N max two dot dot dot, अगर और भी होते हैं तो उनको हम ले लेंगे, जो सबसे मैक्सिमम होगा उसको लेंगे। N max one, N max two, अगर और भी है जो सबसे मैक्सिमम होगा इसीलिए मैक्सिमम ऑफ, तो एन मैक्स वहां से फाइंड आउट हो जाएगा। और अगर मिनिमम निकालना है तो मिनिमम ऑफ सेम उसी तरीके similarly N min one minus comma N min two, तो आपको दूसरा पॉइंट मिल जाएगा। तो एन मैक्स भी फाइंड आउट हो गया और एन मिनिमम भी फाइंड आउट हो ही गया है। अब हम आगे बढ़ेंगे और अब निकालते हैं हम मैक्सिमम फ्लक्चुएशन इन स्पीड। लिखते हैं point maximum, maximum fluctuation of speed, maximum fluctuation of speed, maximum fluctuation of speed, maximum fluctuation of speed कितना होगा, वो कितना हो जाएगा, ये होगा हमारा N max minus N minimum, N max minus N minimum, ये हमारा आ जाएगा मैक्सिमम फ्लक्चुएशन ऑफ स्पीड। ये फाइंड आउट आपको हो ही जाएगा बड़ी इजी तरीके से। अब इसी से एक फार्मूला और ड्राइव होता है कि कॉफिशिएंट की बात करते हैं, coefficient of fluctuation of speed वो कितना आता है उसको भी आप तुरंत देख ही लो। Coefficient, coefficient of fluctuation of speed, fluctuation of speed, of speed कितना आएगा इसको आप देखते हैं। इसको हम सी एस से डिनोट करते हैं। तो ये आएगा जो हमारा N max minus N min upon N, और ये एन क्या है, ये डियर हमारा है मीन स्पीड है। अभी बता रहा हूं कि मीन स्पीड क्या होती है, बट इसको पहले आप अंडर रेक्टेंगल कर लो। डियर क्या कर लो, इसको अंडर रेक्टेंगल कर लो। ये हमारा आ गया coefficient of fluctuation of speed कितना आ गया dear, C S equal to N max minus N min upon N. अब हम बात करेंगे मीन स्पीड की, तो मीन स्पीड कितना आएगा, मीन स्पीड जो आएगा हमारा वो आ जाएगा एन इक्वल टू, ये होता है एन वन, एन वन मत करो आप, एन मैक्स ही लिखो, अदरवाइज आप कंफ्यूज जाओगे कि ये नया टर्म का ला दिए हम। N max plus N min by two, इतना कर दोगे तो आपको मीन स्पीड मिल जाएगी डियर। मीन स्पीड आपको फाइंड आउट आई थिंक हो ही गया होगा। तो आपने सी एस देखा, देखो ये सीधे एग्जाम में ना, कंपटीशन एग्जाम में सीधे क्वेश्चन यहाँ से पूछ लिए जाते हैं, कभी ये पूछेगा कभी ये पूछेगा, लेकिन पूछता जरूर है। ये सब ऐसे पॉइंट्स हैं कि ऑब्जेक्टिव एग्जाम में जितने भी क्वेश्चन आते हैं वहां पे बड़े ही सिंपल सिंपल क्वेश्चन आते हैं, यही पॉइंट्स उठा लिया जाएगा, कुछ भी और नहीं रहेगा। थोड़ा बहुत किसी किसी में ऑप्शन चेंज करेगा, N min minus N max, but अगर आपने पढ़ाई किया होगा तो आपको पता होगा और आप ऑप्शन टिक करके चले आओगे। टिक तो करना नहीं है आपको, रेक्टेंगल करना आज के टाइम में तो ऑनलाइन होता है, फिर वहां पे क्या करना है, क्लिक करना है। कोई बात नहीं, चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अगर सी एस जो है coefficient of fluctuation of speed जो है ये हमारी अगर दी हो, फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर coefficient of fluctuation of speed हमारी दिया हो थ्री परसेंट, दो केस लेते हैं, इफ लगा दें, दो केस लेंगे, first case and second case. If, if ये सी एस हमारी कितना है, सी एस दिया है थ्री परसेंट, इसका मतलब क्या है कि जो हमारा coefficient of fluctuation of speed है वो थ्री परसेंट है, तो आपको थ्री परसेंट ही लेना है। अभी थोड़ी देर में समझ में आ जाएगी कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं। If C S, C S, if C S हमारा प्लस माइनस थ्री परसेंट हो तो आप जो लेंगे वो लेंगे सिक्स। अब बात समझ में आएगी मैं कहना क्या चाह रहा हूं, प्लस माइनस में होगा तो आप ऐड कर देंगे और सिक्स ले लेंगे, बट अगर थ्री लिखा हो या फिर ओनली प्लस थ्री दिया हो तो आप थ्री ही लेंगे। तो यहाँ से थ्री को हम पॉइंट जीरो थ्री भी कर सकते हैं, पॉइंट जीरो थ्री, और यहाँ से पॉइंट जीरो सिक्स हम कर सकते हैं। तो आपने देखा आज का टॉपिक बड़ा ही शानदार रहा, हमने काफ़ी कुछ डिस्कस किया, फ्लाईव्हील चैप्टर स्टार्ट हुआ और आपको मज़ा आने लगा है ना। तो आइए देखते हैं कि हमने आज क्या क्या डिस्कस किया। स्टार्टिंग हमने फ्लाईव्हील से किया, फ्लाईव्हील की फंक्शन को बताया कि फ्लाईव्हील क्या है, क्या इसका यूज़ है, क्यों इसको इंजन में यूज करते हैं, अगर नहीं करेंगे तो क्या प्रॉब्लम आएगी। इसके बाद मैंने आपको थ्री सुंदर सुंदर फिगर दिखाए, आपको दिखाई पड़ रहे होंगे यहाँ पे कि टू स्ट्रोक में है फ्लाईव्हील लगा हुआ है, और ये मल्टी वाले में है, इसमें भी लगा हुआ है, और फोर स्ट्रोक, सब कुछ दिखाई पड़ा और बड़ा सुंदर फिगर है, आपको देख के भी आई थिंक अच्छा लगा होगा। इसके बाद मैंने आपको बताई रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी, उसकी बात किया, फिर मैंने आपको वो चीजें दिखा दी। फिर मैंने एक सुंदर सा डायग्राम बनाया, turning moment diagram for single cylinder double acting, उसको भी आपने देख ही लिया। फिर हम स्पीड की बात किए, और फिर आपको इस तरीके से एरिया की बात हुई वर्क डन के फॉर्म में कैसे आता है, आपको पता होगा वर्क डन ना टी थीटा, ये तब है जब रोटेशनल मोशन होता है, बट अगर लीनियर मोशन होता है तो एफ इंटू डी करते हो ना, करते हो ना, या फिर पीवी करते हो तो वहां से फाइंड आउट हो ही जाता है। तो ऐसे ही हमने फाइंड आउट कर लिया। तो ये चीज़ें बड़ी आसान तरीके से फाइंड आउट आपकी हो ही गई। तो डियर आज की क्लास को हम यहीं पे फिनिश करते हैं और फिर मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट सेशन में। बट तब तक आपको करना क्या है कि आपको स्टडी करते रहना है, अपनी नोट्स बनाते रहना है और क्वेश्चन को लगाते रहना है। डियर क्वेश्चन लगाना बड़ा ही इंपॉर्टेंट है और प्रैक्टिस करना क्वेश्चन की। जितने भी चैप्टर अभी तक फिनिश हो चुके हैं, मैकेनिज्म जैसे हो चुका है, मैकेनिज्म हो गया, और क्या हो गया डियर, गियर हो गया, फिर इसके बाद गियर ट्रेन हो गया, सारे चैप्टर फिनिश हो गए, उसके क्वेश्चन आप लगाते रहिए। तो डियर मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में एक नई उमंग और नए जोश के साथ। Okay, thank you to all of you.